Water element के एट्रीब्यूट्स आप अपने अंदर कैसे लाएँ? अब आप ये सोचेंगे कि यदि हम water element के नहीं हैं तो हमें क्यों चाहिए उसके गुण? क्योंकि हर इंसान में जो ये सारे एलिमेंट्स हैं, चाहे वो अर्थ हो, Water हो, Air हो, Fire हो, वो सारे एलिमेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि यदि आप कुछ बात भी करते हैं तो वो communication जो होता है वो air element के थ्रू आप अपने से दूसरे की तरफ पहुंचाते हैं। आप उस काम को बहुत पैशनेटली करते हैं, वहाँ पे आपको fire element की ज़रूरत होती है। यदि आप उसको एक प्रैक्टिकल अप्रोच देते हैं, वहाँ पे earth element की ज़रूरत होती है। लेकिन उस बात को दूसरे इंसान तक पहुँचाना, वो दूसरा इंसान उस बात से कनेक्ट कर पाए, उसमें उसे कुछ लगे कि हाँ ये मेरे लिए ये बात है, वो फीलिंग आना वो water element के थ्रू ही आता है। इसलिए हर इंसान के अंदर सारे एलिमेंट्स के गुण होना बहुत ज़रूरी है। यदि आप water element के हैं लेकिन बहुत ज़्यादा आपके अंदर water element के गुण हैं, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, आपके कोई भी डिसीजन पे आपका इमोशन ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है और बाद में आपको रियलाइज़ होता है कि आपने बहुत इमोशनल होकर कोई डिसीजन ले लिया, इसका मतलब भी कि आपके अंदर water element का डिसबैलेंस है, तो आप उसे कैसे बैलेंस करेंगे? तो आइए मैं देती हूँ आपको कुछ टिप्स। जब भी आप इंट्रोस्पेक्ट करते हैं, अपने साथ बैठते हैं, अपने बारे में सोचते हैं, अपने बिहेवियर के बारे में सोचते हैं, तब आपके अंदर वो चीज़ें डेवलप होना शुरू होती हैं, आपके इमोशन सामने आना शुरू होते हैं और इस तरीके से आप अपने water element को बैलेंस कर सकते हैं। जब भी आप इस तरीके से मुद्रा करके बैठते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि जो हमारा लिटिल फिंगर होता है वो water element को डिनोट करता है। तो चाहे आपको उसे इंक्रीज़ करना हो या डिक्रीज़ करना हो, यदि आपको इंक्रीज़ करना हो, आपके अंदर water element की कमी है, बहुत ही ड्राई इमोशन है, या फिर आप बिल्कुल भी इमोशनल नहीं होते, आपकी भावनाओं को लोग नहीं समझते या आप लोगों की भावनाओं को नहीं समझते हैं, वहाँ पे आप क्या करें? या फिर आपके हेल्थ इश्यूज़ होते हैं जहाँ पे आपको डिहाइड्रेशन होता है या ड्राई स्किन की प्रॉब्लम होती है, वहाँ पे आप अपने water element को कैसे बैलेंस करें? तो जब आप अपने फिंगर, लिटिल फिंगर के टिप को आप अपने थंब से मिलाते हैं और इस तरीके से आप 15 मिनट्स टू 30 मिनट्स और 35 मिनट्स, 45 मिनट्स इस तरीके से जब आप बैठते हैं तो भी आप अपने water element को बैलेंस करते हैं। यदि आपको Water रिटेंशन है, आपको water element को डिक्रीज़ करना है, आप ब्लोटेड फील कर रहे हैं या आपको हमेशा सर्दी जुकाम ऐसी प्रॉब्लम होती रहती है या आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, आपका कोई भी डिसीजन आपके इमोशन से इन्फ्लुएंस्ड रहता है, तो आप कैसे उसे बैलेंस करें। तब आप अपने लिटिल फिंगर को जब आप इस तरीके से थंब के नीचे रखते हैं और उसे थंब से प्रेस करते हैं और इस मुद्रा में जब आप बैठते हैं, 15 मिनट्स से स्टार्ट कीजिए, 30 मिनट्स, 45 मिनट्स, इस तरीके से जब आप बैठते हैं तो भी आप अपने water element को बैलेंस करते हैं। Water एक ऐसी चीज़ है जो हम सभी जानते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर सेवेंटी परसेंट Water है, यही रेशियो लगभग एनवायरनमेंट में भी है Water का। तो Water का इम्पोर्टेंस हम सभी जानते हैं, हमारे कल्चर में Water का इम्पोर्टेंस, हमारी संस्कृति में या हम किसी भी रिलीजन को फॉलो करें उसमें Water का इम्पोर्टेंस कितना है हम सभी जानते हैं। तो Water का रिस्पेक्ट करना, पानी का रिस्पेक्ट करना ये बहुत इम्पोर्टेंट है। हमने हमेशा से पढ़ा है, सुना है कि जल ही जीवन है, वाकई जल ही जीवन है, तो इसको रिस्पेक्ट दीजिए। कभी भी पानी को वेस्ट मत कीजिए। आप जितना ज़रूरत है पानी को उतना ही यूज़ कीजिए। चाहे आप जब पानी पी रहे हैं तो एडिक्वेट अमाउंट ऑफ Water ही लीजिए, जितना आपको पीना है उतना ही लीजिए। कभी भी पानी वेस्ट मत कीजिए। ये मत सोचिए कि ये पानी तो मैंने ख़रीदा नहीं है, ये तो होटल का पानी है या ये तो फ्लाइट का पानी है। ये आप जैसे ही पानी को यूज़ करते हैं आप उससे अपना कनेक्शन बनाते हैं। तो पानी को कभी भी मिसयूज़ मत कीजिए, आप उसे रिस्पेक्ट कीजिए। जितना पानी पीना है आप उतना ही पीजिए। जब आप नहाते हैं तब आप अपने नहाने के पानी में एसेंशियल ऑयल डालकर आप नहा सकते हैं, उससे भी आप अपने water element को बैलेंस करते हैं। जब आप किसी को पानी पिलाते हैं, कोई प्यासा है आप उसे पानी देते हैं, लेकिन आप हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिए कि बहुत ही रिस्पेक्टफुली किसी को आप पानी पिलाइए। ऐसा नहीं कि बस दे दिया किसी को पानी, बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ उस पानी को ट्रीट कीजिए, तब भी आप अपने water element को बैलेंस करते हैं। अपने घर में आप नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में जब Water फाउंटेन लगाते हैं या कोई भी Water बॉडी लगाते हैं तो भी आप अपने water element को बैलेंस करते हैं। Fire element का हम सबके अंदर वो बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब fire element हमारे अंदर होगा तभी हम किसी भी काम को बहुत ही पैशनेटली कर सकते हैं, हमें एक मोटिवेशन मिल सकता है किसी भी काम को करने के लिए। लेकिन यदि fire element नहीं रहेगा, हमारे अंदर यदि fire element की डिफिशियंसी होगी तो हमें बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, जैसे कि हमें डाइजेशन इश्यूज हो सकते हैं, हमें कोई भी काम करने का मोटिवेशन नहीं मिलता है, कोई भी काम करने के लिए हमें एक फोकस नहीं मिलता है, हमारी एनर्जी सही डायरेक्शन पे नहीं जाती है, हम बहुत ही डल फील करते हैं, बहुत ही लेथार्जिक फील करते हैं। ऐसे सिचुएशन में वो fire element को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी होता है। वहीं दूसरी तरफ यदि fire element आपके अंदर बहुत ही एक्सेसिव है तो फिर आपको हार्ट बर्न की प्रॉब्लम हो सकती है या फिर फीवर जैसी प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत सारे लीवर और हार्ट से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा यदि fire element आपके अंदर है तो आपको एंगर इश्यूज हो सकते हैं, आपको इंसोम्निया हो सकता है जहाँ आपको नींद नहीं आए, आपकी एनर्जी सही डायरेक्शन पे नहीं जाने की वजह से आप कोई भी एक फोकस्ड काम नहीं कर सकते हैं। तो कैसे अपने fire element को बैलेंस करें, तो आइए मैं देती हूँ आपको कुछ टिप्स। यदि आपको fire element को इंक्रीज़ करना है तो आप कपालभाति कर सकते हैं, उससे आप अपने अंदर वो हीट जनरेट करते हैं। आप सूर्य नमस्कार कर सकते हैं जिससे कि आपके अंदर वो हीट जनरेट होता है और आपके अंदर वो fire element बैलेंस होगा। आप अपने घर में, अपने वर्क प्लेस पर कैंडल जला सकते हैं जो कि Fire एनर्जी को इन्वोक करता है। आप रेड कलर के फ्लावर्स लगा सकते हैं, चाहे रेड रोज़ लगा सकते हैं, वो भी Fire एनर्जी को इन्वोक करता है, तो आपको वो मोटिवेशन मिलेगा। आप अपने आसपास वैसे लोगों के साथ रहिए या वैसे लोगों को सुनिए जो कि बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं अपने लाइफ में, बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हैं, वो हमेशा कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। कहते हैं ना कि संगति का असर होता है, तो उससे आप पर भी असर पड़ेगा और आपकी Fire एनर्जी इंक्रीज होनी शुरू हो जाएगी। यदि आपको Fire एनर्जी को इंक्रीज़ करना है तो आप एक्सरसाइज कीजिए, लेकिन बहुत ही माइल्ड नहीं, आपको बहुत ही रिगरस एक्सरसाइज करना होगा जहाँ की आपके पसीने बहें, आपके अंदर वो हीट जनरेट हो। आप सुबह उठकर सनराइज़ देख सकते हैं, सूरज को जल चढ़ा सकते हैं, उससे भी आपके अंदर Fire एनर्जी इंक्रीज होगी। आप बहुत ही लाउड म्यूजिक सुन सकते हैं, इससे भी आपके अंदर वो Fire एनर्जी इंक्रीज होगी। यदि आपके अंदर बहुत ज़्यादा Fire element है और आप उसे डिक्रीज़ करना चाहते हैं, आप उसे बैलेंस करना चाहते हैं, तो आपको मेडिटेशन करने की ज़रूरत है। जब आप कुछ देर मेडिटेशन करते हैं तो आपके जो सारे एंगर इश्यूज़ हैं या आपका जो इम्पल्सिवनेस है वो धीरे-धीरे शांत होना शुरू होगा। आपको कोई भी हीट जनरेटिंग फूड नहीं खाना चाहिए, आपको कोई भी ऐसा स्पाइसी फूड नहीं खाना चाहिए जिसकी वजह से आपके अंदर और हीट जनरेट हो। आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए ताकि Fire को जो सबसाइड करने का जो एलिमेंट होता है वो Water होता है, इसीलिए आपको ज़्यादा पानी पीने की ज़रूरत है। आपके बॉडी को थोड़ा कूल डाउन होने की ज़रूरत है। तो इस तरीके से आप अपने Fire element को बैलेंस कर सकते हैं और एक अच्छी मोटिवेटेड लाइफ जी सकते हैं, सक्सेसफुल हो सकते हैं। Air element की क्वालिटीज़ अपने अंदर कैसे लाएं, वरना यदि आपके अंदर air element की क्वालिटी नहीं है, आपकी बात में वो वज़न नहीं है, तो लोग आपको सीरियसली नहीं लेंगे, आप अपनी बातों को अच्छे ढंग से बोल नहीं पाएंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों के अंदर आइडियाज़ तो बहुत होते हैं, लेकिन अपनी बात को वो सही तरीके से आगे रख नहीं पाते, उनका communication स्किल उतना अच्छा नहीं होता।
वहाँ कहीं ना कहीं वो मात खा जाते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि लोग बहुत मेहनती होते हैं, बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, लेकिन वो क्या काम कर रहे हैं वो खुद भी ये नहीं बता पाते और इसकी वजह से उन्हें कहीं ना कहीं नुकसान हो जाता है। तो इसीलिए air element की क्वालिटीज़ सबके अंदर होना बहुत ज़रूरी है। तो वो क्वालिटीज़ कैसे लाएं? आप बुक्स पढ़ें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा बुक्स पढ़ेंगे आप नॉलेज गैदर करेंगे और जब आप नॉलेज गैदर करेंगे तो आप कम्युनिकेट कर पाएंगे, उस चीज़ के बारे में आप किसी से बात कर पाएंगे। आप सेल्फ हेल्प की बुक पढ़ें जहाँ की आपको कॉन्फिडेंस मिले कि आप अपने आप को कैसे प्रेजेंट करें, आप अपनी बातों को कैसे रखें। आप अच्छे लोगों को सुने। जब आप अच्छे लोगों को सुनते हैं तो आप ये समझ पाते हैं कि वो अपनी बात कैसे सामने रखते हैं, वो किस तरीके से बोलते हैं, उनके वर्ड्स कैसे होते हैं, उनकी वोकैबुलरी कैसी होती है। आप अच्छे लोगों के साथ रहें। जब मैं बोलती हूँ अच्छे लोगों के साथ, तो ज़रूरी नहीं है कि आपके फ्रेंड्स ही सब ऐसे हों। आप अच्छे लोगों को सुन सकते हैं, आप अच्छे लोगों को फॉलो कर सकते हैं। अच्छे लोगों का मतलब है कि जिनकी communication स्किल अच्छी है, जो कि आपसे यूज़फुल बातें करते हैं, प्रोडक्टिव बातें करते हैं, जो कि आपको कुछ मोटिवेशन देते हैं, ऐसे लोगों के जब आप साथ रहते हैं, उनकी बातें सुनते हैं, तो आपके अंदर भी कहीं ना कहीं वो क्वालिटीज़ डेवलप होना शुरू हो जाती है। नेक्स्ट चीज़ है जो कि आप अपने घर में भी कर सकते हैं, आप एयर डिफ्यूज़र यूज़ कर सकते हैं, आप कपूर जला सकते हैं, जो कि आपके आसपास के air element को वो बैलेंस करे, उससे भी आपके अंदर कहीं ना कहीं वो air element की क्वालिटीज़ आएंगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि यदि आप में earth element की वो सारी क्वालिटीज़ नहीं हैं, आप उतने पेशेंट नहीं हैं, आप में स्टेबिलिटी नहीं है, आप में लोग ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, तो इसका मतलब है कि आपके अंदर कहीं ना कहीं वो earth element मिसिंग है। सभी लोगों में earth element का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अर्थ मतलब ग्रेविटी, मतलब कि आप ज़मीन से जुड़कर रहेंगे और जब तक आप ज़मीन से जुड़कर नहीं रहेंगे तब तक आप तरक्की नहीं कर पाएंगे। इसीलिए वो earth element के सारे गुण होना हर इंसान में ज़रूरी है। तो उसे आप कैसे अपने अंदर लाएं? जब भी आप बेयर फुट ग्रास पे वॉक करते हैं तो आप earth element को कहीं ना कहीं अपने अंदर लाते हैं, अपनी पर्सनालिटी में उसके एट्रीब्यूट्स लाते हैं। जब भी आप ज़मीन पर बैठकर योगा मेडिटेशन करते हैं तब भी आप earth element के गुण को अपने अंदर लाते हैं। जब भी आप ज़मीन पर बैठ के अपने प्रेयर्स करते हैं, पूजा करते हैं या किसी भी तरीके का आप कोई भी काम करते हैं, चाहे आप खाना ही क्यों नहीं खाएं, तो भी आप earth element के गुण को अपने अंदर लाते हैं। जब भी आप पेड़ पौधे लगाते हैं, उसे सींचते हैं, उसमें पानी देते हैं, तो भी आप अपने अंदर earth element के गुण लाते हैं। जब भी आप फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स खाते हैं, रॉ फ्रूट्स खाते हैं, रॉ वेजिटेबल्स खाते हैं, तब भी आप earth element के गुण अपने अंदर लाते हैं।